हाँ जी, चलिए बताइए क्या लग रहा है आपको इस चट्ठे को देखकर? सबसे पहली चीज़ आपके मन में क्या आ रही है? ज़रा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। सोचिए क्या लग रहा है, उसकी मॉर्फोलॉजी के बारे में सोचिए, कैसा है वो सोचिए, उसके बाद सोचिए कहाँ पर है, किस पार्ट पर है, और फिर अगर उससे आप गैस कर पा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। अगर आप लोगों के मन में psoriasis आया है और ये सोरियाटिक का प्लाक आया है तो आप बिल्कुल सही हैं। सोरियाटिक का प्लाक ये क्यों है? क्योंकि ये लाल है, कहाँ पर है? एक्सटेंसार पे है। उसके बाद उसकी स्केलिंग देख पा रहे हैं आप, जो ऊपर स्केलिंग है इसकी, ये जो स्केलिंग है वो सिल्वरी वाइट स्केलिंग है। तो जब भी आपको सोरियाटिक का प्लाक देखना है, आपको ये देखना है कि वो कहाँ पर है, कौन सी लोकेशन में है। मेनली सोरियाटिक का प्लाक बायलेटरली सिमेट्रिकल आएगा, एक्सटेंसार पे आएगा, इरिथमेटस होगा और साथ में उसमें जो स्केलिंग रहेगी वो सिल्वरी वाइट कलर की स्केलिंग रहेगी। और प्लाक का मतलब आप सभी जानते हैं, प्लाक का मतलब होता है चमड़ी से थोड़ा उठा हुआ लीजन और मोर देन 0.5 सेंटीमीटर वाला लीजन। तो अपन ने ये पहचान लिया है कि ये सोरियाटिक का प्लाक है। उसके बाद आपको पता होना चाहिए एक और चीज़ कि जो psoriasis होती है, आपके पास एक मरीज आया psoriasis का, आपने उसको ट्रीटमेंट देने के बारे में सोचा। सबसे पहले आप उसमें क्या ट्रीट करेंगे? सबसे पहले आप कोशिश करेंगे कि उसको आप टॉपिकली मैनेजमेंट दें। टॉपिकल मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? आपको ऐसे ड्रग ना दें उसको, बस उसको मैनेज करने की कोशिश करें, कोई क्रीम लगा के, कोई इमोलिएंट लगा के। अगर उसको ज़रूरत पड़ रही है कि उसको सिस्टमिक देना है तो अपन सोचेंगे कि अपने को और चीज़ क्या याद रखनी है। उसके पहले आपको psoriasis के बारे में एक चीज़ पता होना चाहिए कि psoriasis का कोई आपके पास ओल्ड पेशेंट आता है जिसकी उम्र थोड़ी सी बड़ी है, उससे आपको पता करना है कहीं उसको बीपी की और कोई दिल की समस्या तो नहीं है। अब आप बोलेंगे क्यों ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि अगर उसको बीपी या दिल की समस्या है तो शायद वो किसी न किसी बीटा ब्लॉकर या एस इनहिबिटर, एस इनहिबिटर का मतलब क्या होता है? जो बीपी की वो गोली जिस रिल से एंड होती है, कैप्टोप्रिल, इनालाप्रिल, बीटा ब्लॉकर, ये भी कोई दिल की बीमारी हो या तो बीपी हो उसमें दिया जाता है जो ऑल से एंड हो। ऑल से मतलब क्या? प्रोपेनोलॉल, एटेनोलॉल, ये सारी गोलियां क्यों याद होना चाहिए? क्योंकि ये गोलियां भी psoriasis बढ़ाने के काम में आती हैं। सबसे ऊपर अपन इसमें देख पा रहे हैं एनसेड भी है। एनसेड का क्या मतलब होता है? Non steroidal anti inflammatory drug. Common जो ड्रग अपन अपनी ओपीडी में प्रिस्क्राइब करते रहते हैं नॉर्मल दर्द के लिए, वो गोली भी psoriasis के मरीज में नहीं दी जानी चाहिए, क्योंकि psoriasis का चट्ठा और psoriasis की सिवियरिटी इस गोली से बढ़ती है। तो फिर आप पूछेंगे कि मान लो आपके पास कोई मरीज आया और उसको दर्द है, दर्द निवारक गोली देनी है, तो आप क्या प्रेफर करेंगे? तो या तो आप उसको एनसेड ग्रुप की गोली ना दें, और अगर आप उसको एनसेड ग्रुप की गोली देने का ट्राई करना चाहते हैं तो उसमें आपको जो ड्रग प्रेफर करना है वो है आपकी आइबुप्रोफेन।
तो अब अपन ने देख लिया है कि अपने पास जो मरीज आएगा उसके बारे में अपने को पता होना चाहिए कि उसको कहीं कोई कोमॉर्बिडिटी तो नहीं है। अब अपन अगली चीज़ पे आते हैं कि जो अपन ने चट्ठा देखा, वो चट्ठा की आप इलाज कैसे करेंगे। तो वो चट्ठे का इलाज आप कैसे करते हैं, आप उसको बोलेंगे या जो ऊपर की चमड़ी आ रही थी, लाल चमड़ी, उसमें लाल चट्ठा आ रहा था, उसमें जो चमड़ी स्केलिंग दिख रही थी, वो स्केलिंग को भी अपने को पहले कंट्रोल करना है। उसको कंट्रोल करने के लिए आपको क्या देना पड़ेगा, एक मॉइस्चराइजर देना पड़ेगा। मॉइस्चराइजर आप कोई भी प्रेफर कर सकते हैं, liquid paraffin, white petroleum jelly. Normally अगर ये भी आपके पास उपलब्ध नहीं है तो अब अपन ये भी बोल सकते हैं कि घर में जो नॉर्मल खोपरे का तेल आता है वो भी एक तरीके का इमोलिएंट है, वो भी अपन अपने मरीज में इस्तेमाल करवा सकते हैं। कब कब इस्तेमाल करवाना है अपने को, एक बार सुबह इस्तेमाल कर ले, एक बार दोपहर में इस्तेमाल कर ले, एक बार शाम में इस्तेमाल कर ले। उसके बाद अपने को जो एक रात में लगाने के लिए क्रीम देना है वो होगा अपना टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो यूजुअली हम प्रिफर करते हैं psoriasis के प्लाक में, वो हाई पोटेंसी वाला करते हैं। हाई पोटेंसी मतलब क्या, कोई क्लोबेटासॉल के नाम से आता है। अगर हाई पोटेंसी वाला नहीं है तो अपनी सबसे फेवरेट स्टेरॉइड बीटामिथासोन आप इस ड्रग, इस बीमारी में प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। उसके साथ साथ में मरीज की एक और कंप्लेन रहेगी psoriasis में कि उसको खुजली बहुत हो रही है। देखिए, चट्ठा मरीज को ज़्यादा परेशान भले करे ना करे, पर मरीज को खुजली ज़रूर परेशान करेगी, तो उसको भी अपने को रोकना है। तो उसको रोकने के लिए अपने पास क्या ऑप्शन है, अपन मरीज को एंटीहिस्टामिन दे। अब अपने पास एंटीहिस्टामिन देने के दो ऑप्शन हैं, या तो अपन सिडेटिंग एंटीहिस्टामिनिक दें या तो नॉन सिडेटिंग एंटीहिस्टामिनिक दें। इसका मतलब क्या होता है, सिडेटिंग का मतलब जो मरीज को नींद लाए और नॉन सिडेटिंग का मतलब जो मरीज को नींद ना लाए। आपके पास दो तरीके के मरीज आए, एक आदमी, एक आपके पास बूढ़ा मरीज आया, वो आपको कहता है डॉक्टर साहब रात भर इतनी खुजली हो रही है कि नींद ही नहीं आ रही है, बिल्कुल चैन नहीं पड़ रहा है। तो इससे आपको क्या समझना है कि मरीज़ को अपने को नींद भी देना है, मरीज़ को आराम भी देना है, मरीज़ को कंट्रोल भी देना है। तो आप इसमें यूजुअली क्या प्रेफर कर लेंगे, आप उसमें सिडेटिंग एंटीहिस्टामिन प्रेफर कर लेंगे। सिडेटिंग एंटीहिस्टामिन कौन सी है, अपनी सिट्रिजिन, नॉर्मल सिट्रिजिन की जो गोली आती है आप मरीज को दें, उससे बराबर नींद भी आएगी, खुजली भी कंट्रोल में रहेगी। उसके अलावा अब आपके पास दूसरा मरीज आता है, दूसरा मरीज जो आपके पास आया, दूसरे मरीज ने आपको आके बोला कि डॉक्टर साहब मैं इतनी नींद नहीं कर पाऊंगा पूरी, मेरे को खुजली की इतनी बीमारी नहीं है, खुजली थोड़ी है पर मैं जब सिट्रिजिन लेता हूं तो मेरे को बहुत नींद आती है, मेरे को इतनी नींद नहीं चाहिए। तो अब इसमें आप क्या प्रिस्क्राइब करेंगे, अब इसमें आपको प्रिस्क्राइब करना है एलेग्रा। जो दो दवा, दवा में जो बाजार में है प्रिस्क्राइब ड्रग वो है एलेग्रा। एलेग्रा के अंदर क्या है, फेक्सोफेनाडिन है, ये भी एंटीहिस्टामिनिक है, पर ये आपको नींद नहीं दिलवाता। तो एलेग्रा 120 mg या 180 mg अगर आप दें तो उससे मरीज को नींद नहीं आएगी। अभी एलेग्रा से एक अच्छी ड्रग आ गई है, अगर आप सब समझना चाहते हैं तो बिलास्टिन नाम की एक ड्रग है जो बिलाशाइन के नाम से मिलती है बाजार में। आजकल ये बिल्कुल ही चलन में ड्रग है और बिल्कुल ही कोई भी सिडेटिव इफेक्ट नहीं है इसका। अब एक और इसके साथ साथ चला बताते चलूँ मैं आपको कि लिवोसेट्रिजिन जो है, दो वो अपन बोलते हैं कि नॉन सिडेटिंग है पर मरीज को उससे भी नींद आ सकती है। तो आपको कुल मिला के वे करना है कि आप मरीज को क्या देना चाहते हैं। अगर मरीज की कंप्लेन है कि उसको नींद भी बहुत कम आ रही है तो आप उसको सिडेटिंग एंटीहिस्टामिनिक दे दें।
अब मान लीजिए आपने ये सब दिया, मरीज आपके पास 15-20 दिन का इलाज लिया, फिर फॉलोअप के लिए आया, आपने उसको फिर ये कंटिन्यू कर दिया। आपके पास मरीज एक से डेढ़ महीने के बाद फिर से आया और उसने बोला कि मेरा जो चट्ठा है वो बिल्कुल सही नहीं हो रहा है। तो अब आप क्या करेंगे? अब आप उसको ओरल कोई ड्रग पे चालू करेंगे, ओरल ऐसी ड्रग जो बीमारी की काट हो। और कौन सी ऐसी ड्रग होती है जो psoriasis में अपने को देना है? वो है अपनी इम्यूनोसप्रेसेंट। तो इम्यूनोसप्रेसेंट्स का मतलब क्या होता है, सबसे पहले अपने को ये समझना है। इम्यूनो इम्यूनोसप्रेसेंट समझने से पहले शायद अपने को समझना चाहिए कि इम्यूनिटी क्या है और ऑटो इम्यूनिटी क्या है। इम्यूनिटी का मतलब होता है अपने शरीर की क्षमता जो बाहरी दुनिया से लड़ने के काम में आए, वो है आपकी इम्यूनिटी। अब ऑटो इम्यूनिटी क्या बला है? ऑटो इम्यूनिटी ये है कि जब बाहरी दुनिया से लड़ने वाले सेल्स कभी अपने ही शरीर के सेल्स को मारने लग जाए तो ये ऑटो इम्यूनिटी है। तो आपको समझ में आया कि इम्यूनिटी क्या है, ऑटो इम्यूनिटी क्या है। तो psoriasis एक ऑटो इम्यून कंडीशन है जिसमें क्या होता है कि शरीर के सेल्स जो रहते हैं बी सेल्स या टी सेल्स, वो अपने ही शरीर के दूसरे सेल्स जो चमड़ी बना रहे हैं मान लीजिए, उसको मारने के काम में आते हैं। तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए अपने को जो ड्रग देना है वो है अपनी इम्यूनोसप्रेसेंट। तो अपन क्या पढ़ने वाले हैं? Commonly used immunosuppressants in dermatology. तो सबसे पहले अपन बता चुके हैं कि इम्यूनोसप्रेसेंट्स का काम क्या है, इम्यूनिटी को रिड्यूस करने का उसका काम है। तो कौन सी ड्रग्स अपन प्रिस्क्राइब करेंगे वो सब अपन इसके माध्यम से समझ सकते हैं कि कौन सा कहाँ मैकेनिज्म करता है। देखिए इस स्लाइड का कोई बहुत ज़्यादा महत्व बन नहीं रहा है क्योंकि ये स्लाइड अपने को गोलियां प्रिस्क्राइब करने के काम में नहीं आएगी। इससे सिर्फ अपने को इतना पता रखना है कि इम्यूनिटी और ऑटो इम्यूनिटी किस पे बेस्ड है, आपके शरीर के डीएनए और आरएनए में। तो जो भी ड्रग डीएनए और आरएनए बनाने से में रोके वो आपकी इम्यूनोसप्रेसेंट है। तो अब अपन जो ड्रग्स पढ़ने वाले हैं वो इस लाइन में पढ़ने वाले हैं, मिथोट्रेक्सेट, अजाथायोप्रिन, साइक्लोफॉस्फामाइड और स्टेरॉइड्स। तो सबसे पहली ड्रग जिसके बारे में अपन बात करेंगे उसके पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी ओपीडी में एक मरीज आया, देख पा रहे हैं आप, डे वन की फोटो है मरीज की, लाल कलर का चट्ठा दिख रहा है आपको, चट्ठे के साथ साथ आपको सिल्वरी स्केल दिख रही है क्या? हाँ दिख रही है। तो सिल्वरी स्केल अगर दिख रही है, लाल कलर का चट्ठा है, एक्सटेंसार पे है, psoriasis मरीज है। अब ये psoriasis का मरीज आया है अपने पास, टॉपिकल से मैनेज नहीं है, अपन ने इसको एक ड्रग चालू करी है इम्यूनोसप्रेसेंट। कौन सी ड्रग अपन वो समझेंगे बाद में। जब ये मरीज हमारे पास फॉलो अप में 40 दिन बाद वापस आया, क्या आप देख पा रहे हैं कि वो चट्ठा कितना कम हो गया है? उसके बाद मरीज हमारे साथ कंटिन्यूस फॉलो अप में रहा, ड्रग पे रहा। जब मरीज 110 दिन के बाद आया, आप देख सकते हैं उसके दोनों हाथ क्लियर हैं। तो ये कमाल है उस ड्रग का जो ड्रग अपन पढ़ने वाले हैं। बहुत ही जादुई ड्रग है, बहुत सस्ती ड्रग है। तो जिस ड्रग का कमाल अपन पढ़ने वाले हैं वो है मिथोट्रेक्सेट। तो हेलो, मेरा नाम है डॉक्टर आकाश जायसवाल, मैं एक डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ और अपन जिस बारे में आज पढ़ने वाले हैं वो है मिथोट्रेक्सेट।
मिथोट्रेक्सेट एक इम्यूनोसप्रेसेंट है, अपन इस बारे में बात कर चुके हैं। तो अपने को ये पता होना चाहिए मिथोट्रेक्सेट के बारे में कि मिथोट्रेक्सेट का एक्सक्रीशन बॉडी में कहाँ से होता है, क्योंकि जब बाद में अपन इसके बारे में और लंबा थोड़ा जानेंगे तो अपने को पता रहेगा कि मिथोट्रेक्सेट शरीर में कहाँ से निकलती है। मिथोट्रेक्सेट शरीर में निकलती है किडनी से, तो रीनल एक्सक्रीशन होता है मिथोट्रेक्सेट का। उसके बाद अपन ऑलरेडी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात कर चुके हैं कि जो भी डीएनए और आरएनए बनाने से रोके वो अपनी इम्यूनोसप्रेसेंट है, तो ऐसे मिथोट्रेक्सेट भी डीएनए बनाने से रोक रहा है। अगली अपनी चीज़ है कि इसमें इंडिकेशन क्या है। तो देखिए दो चीज़ें हैं इंडिकेशन में, एक होता है एफडीए अप्रूव्ड और एक होता है ऑफ लेवल। एफडीए क्या होता है भाई? एफडीए है एक अमेरिका की एजेंसी जो ड्रग यूजुअली जो भी ड्रग अपन प्रिस्क्राइब करते हैं वो उसमें देखती है कि ये इंडिकेटेड है या नहीं। तो एफडीए अप्रूव्ड ड्रग अगर मानी जाती है तो भाई ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोर्ट में आपको कोई चैलेंज नहीं करेगा अगर आप ये ड्रग प्रिस्क्राइब कर दें। और ऑफ लेवल मतलब क्या होता है कि आपको तोलना होता है इसमें कि मरीज को इस बीमारी में आप ये वाली गोली दे या ना दे। अगर आपने उसके भले के लिए तो गोली दी पर मरीज ऑफ लेवल इंडिकेशन है तो आपका मरीज कोर्ट में आपको चैलेंज कर सकता है अगर कोई गोली ऑफ लेबल्ड है तो। तो अपना जो मिथोट्रेक्सेट का पूरा सार है और पूरा जो पढ़ाई है वो यूजुअली एक ही बीमारी पर टिकी रहेगी, जो बीमारी अपन अभी पढ़ते आ रहे हैं, और वो बीमारी है psoriasis की। तो चलिए अब अपन पढ़ते हैं कि psoriasis में अपन मिथोट्रेक्सेट कौन कौन सी psoriasis में दे रखे होते हैं। psoriasis बहुत ही अन्य प्रकार की होती है, यूजुअली या तो वो कम बॉडी सरफेस एरिया इन्वॉल्व करे या तो ज़्यादा बॉडी सरफेस एरिया इन्वॉल्व करे, और कहाँ पर हो अलग अलग एरिया में इन्वॉल्व हो। तो ये सारे इंडिकेशंस हैं जो psoriasis में होते हैं। तो कुल मिला के अपने को psoriasis का चट्ठा पता करना है और psoriasis बीमारी के बारे में पता करना है। आपने एक बार बीमारी पता कर ली, आपने उसको टॉपिकली मैनेज करने का ट्राई कर लिया, टॉपिकली मैनेज नहीं हो रहा है, अब आपको देना ही देना है इम्यूनोसप्रेसेंट। तो सबसे अच्छी इम्यूनोसप्रेसेंट कौन सी है? मिथोट्रेक्सेट। उसके बाद ये तो अपन ने देख लिया कि कहाँ देना है कहाँ नहीं देना है। सोचिए आप कहाँ नहीं देना चाहेंगे इसको। अपन पढ़ चुके हैं कि इसको अपने को कोई सी भी, इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है डीएनए और आरएनए को रोकना। तो डीएनए और आरएनए बनने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? प्रेगनेंसी। तो आपको ये ड्रग प्रेगनेंसी में नहीं देना है, क्योंकि अपन पहले ही बात कर चुके हैं कि डीएनए आरएनए नहीं बनते हैं। आपने प्रेग्नेंट महिला को ये गोली खिलाई, उसके बच्चे के डीएनए आरएनए नहीं बनेंगे तो बच्चा जो होगा वो मेंटली रिटार्डेड हो सकता है, उसके और क्लिनिकल फीचर आ सकते हैं, उसको कंजेनाइटल एनामली हो सकती है। तो this drug is absolutely contraindicated in pregnancy. अब लैक्टेशन में भी ये क्यों नहीं देना है? लैक्टेशन में ये इसलिए नहीं देना है क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में सिक्रीट होती है और ब्रेस्ट मिल्क में सिक्रीट होगी तो वापस बच्चे में जाएगी और बच्चे में जाके दिक्कत करवाएगी। ये तो आपके एब्सोल्यूट हुए, बिल्कुल ना ना और ना है इनका। अब आप यहीं समझा समझते चले एक चीज़ कि अगर आपके पास मरीज आता है, वो मरीज मेल, यंग मेल है, यंग फैमिली है, मान लीजिए आपके पास या तो मेल है या फीमेल पेशेंट है, यंग है, वो बच्चा प्लान कर रहे हैं, तो आपने उनको ये बताना बहुत ही ज़रूरी है कि मिथोट्रेक्सेट जब भी अपन चालू कर रहे हैं तो उनको फैमिली प्लानिंग की एक चीज़ पता होना चाहिए कि आप फैमिली प्लानिंग जब भी करें आप अपने डॉक्टर के संपर्क में रह के करें।
और जब भी आपको मिथोट्रेक्सेट चालू करना है, मिथोट्रेक्सेट चालू करने के तीन चालू करने के बाद जब वो फैमिली प्लान कर रहे हैं तो फैमिली प्लान करने के तीन महीने पहले आपको मिथोट्रेक्सेट ड्रग बंद करना पड़ेगी, तब जाके पूरा ही एक्सक्रीट हो जाएगा शरीर से और कोई इसके इफेक्ट नहीं रहेंगे। तो कोई भी एक मेल या फीमेल पेशेंट है, आपने उसको ड्रग प्रिस्क्राइब करी मिथोट्रेक्सेट, अगर वो फैमिली प्लान कर रहे हैं तो अपने को उसमें ये देखना है कि अपन उनको बताएं कि फैमिली प्लान करने की बात आप हमसे करें, तीन महीने तक अपन गोली बंद करेंगे, उसके बाद वो फैमिली प्लान कर सकते हैं। तो ये तो अपने एब्सोल्यूट कंट्राइंडिकेशन हो गए। जो रिलेटिव कंट्राइंडिकेशन है, मतलब अपने को तोल माल के देखना है कि ये भी इससे दिक्कत हो सकती है। तो एक सबसे जो इसका मेजर इफेक्ट आता है वो किडनी पे, क्योंकि अपन किडनी का पढ़ चुके हैं, किडनी से ही गोली निकलती है, तो किडनी से गोली निकलती है, तो अगर किडनी ही मरीज की खराब है तो अपने को उसको नहीं देना है। उसके अलावा इसका जो मेटाबॉलिज्म है वो लिवर में भी होता है, तो अगर मरीज का लिवर ही खराब है तो उसमें भी अपने को तोल मोल के देना है। तो ये हो गए इसके कंट्राइंडिकेशन। अब अपन आते हैं कि दवाई मिलती कैसी है, अपने को देना कैसे है। तो सबसे पहले जो अपनी दवाई होती है, दवाई आती है ढाई एम जी की टैबलेट से लेके पंद्रह एम जी की टैबलेट तक। ओरल भी दे सकते हैं, इंजेक्शन भी आता है आईएम और सबक्यूटेनियस लगाने के लिए। यूजुअली हम ओरली प्रिस्क्राइब करते हैं। सबक्यूटेनियस किस मरीज में देते हैं? जो लोग ओरल नहीं ले पाते हैं, क्योंकि ओरल लेने से क्या हो सकता है, मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट कोई सी भी गोली का क्या होगा भैया, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल साइड इफेक्ट होंगे। नोजिया वॉमिटिंग अगर हुआ मरीज को, तो अगर ओरल टॉलरेट नहीं कर पा रहा है कोई मरीज तो अपन ने उसको सबक्यूटेनियस दिया। पर यूजुअली अपन ओरल से चालू करते हैं, तो ओरल किसकी अवेलेबिलिटी अपन ने देख ली, ढाई एम जी से लेके पंद्रह एम जी से रहता है अपना। तो सबसे पहले अपन देते किसके हैं, देते ऐसे हैं कि अपने को हफ्ते में एक दिन गोली देनी है। हफ्ते में एक दिन गोली देने का मतलब क्या होता है कि मान लो अपना कौन सा दिन है, मान लो आज गुरुवार है, गुरुवार के दिन अपन ने मरीज को ये गोली लिखी कि मिथोट्रेक्सेट हम आपकी चालू कर रहे हैं आज पाँच एम जी से। पाँच एम जी जो रहता है अपना टेस्ट डोज रहता है, जब भी आप कोई गोली चालू करते हैं उसको लोवेस्ट पॉसिबल डोज से चालू करें। जो अपना मिथोट्रेक्सेट है उसको अपने को टेस्ट डोज से चालू करके देखना है, क्योंकि इसके साइड इफेक्ट में अपन पढ़ेंगे कि इसके हेमेटोलॉजिकल और लीवर में साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो अपन सबसे लोवेस्ट डोज देख के देखते हैं मरीज को कि इससे कुछ हो तो नहीं रहा है मरीज को। पाँच एम जी तो अपन अपने प्रिस्क्रिप्शन पे क्या लिखेंगे, टैबलेट मिथोट्रेक्सेट पाँच एम जी गुरुवार के दिन। उसके साथ में अपन एक और चीज़ लिखते हैं, अपन ने चीज़ देखी कि इसका मेजर काम क्या होता है, डीएनए सिंथेसिस को रोकना। तो डीएनए सिंथेसिस अगर लंबे समय तक रुकी रहेगी तो फिर कोई दिक्कत तो आएगी आएगी। तो डीएनए बनाने के लिए मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, डीएनए बनाने के लिए मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ है फॉलिनिक एसिड। तो गुरुवार के दिन तो मिथोट्रेक्सेट आप दे रहे हैं, उस दिन आपको फॉलिनिक एसिड नहीं देना है, बाकी बचे हुए दिन डीएनए आरएनए सिंथेसिस बराबर होते रहना चाहिए, इसलिए आपको फॉलिनिक एसिड भी उतने ही एमजी में, पाँच एमजी में बराबर देते रहना है। तो अपन अपने डिस्क्रिप्शन में क्या लिखेंगे कि मिथोट्रेक्सेट पाँच एम जी गुरुवार के दिन और टैबलेट फॉलिक एसिड पाँच एम जी गुरुवार छोड़ के बाकी के छः दिन मरीज को खाना है। तो आपने मरीज को दिया पाँच एम जी का टैबलेट गुरुवार के दिन, उसको आप अगले हफ्ते बुलाएं, देखें कि मरीज को कुछ हुआ तो नहीं, फिर से उसकी रिपोर्ट करवाएं, सीबीसी और एलएफटी। मरीज को अगर कुछ नहीं हुआ तब आप अपना डोज बढ़ा सकते हैं। यूजुअली हम अपनी ओपीडी में देखते हैं, हम पाँच एमजी से चालू करते हैं, हर हफ्ते मरीज का ढाई ढाई एमजी बढ़ाते रहते हैं अगर साइड इफेक्ट नहीं आता है, और मैक्सिमम जो रिस्पॉन्स है मरीज का वो पंद्रह से लेके पच्चीस एमजी के बीच में आ जाता है। मतलब क्या होता है, पाँच एमजी से आपने चालू किया, हर हफ्ते ढाई ढाई बढ़ के साढ़े सात, दस, साढ़े बारह, पंद्रह और पंद्रह तक आते आते मरीज का रिस्पॉन्स आ जाता है। तो डोज अपन ने देख लिया है, ten to twenty five M G per week में यूजुअली मरीज कंट्रोल्ड हो जाता है। उसके अलावा अपने को इसमें एक चीज़ देखना है कि रिस्पॉन्स कब तक आता है। जैसे आप उम्मीद कर रहे हैं कि आपने आज गोली दी और आपका मरीज उम्मीद कर रहा है कि चट्ठा इसका अगले हफ्ते सही हो जाएगा या हल्का होने लग जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। इसका इफेक्ट आने में कम से कम एक से चार हफ्ते लगते हैं। और अपन ये साथ में पढ़ चुके हैं कि साथ में अपने को फॉलिक एसिड देना है। फॉलिक एसिड कौन से दिन देना है? जिस दिन अपन मेथोट्रेक्सेट दे रहे हैं उस दिन नहीं, अगर उस दिन दे दी तो फिर काम ही क्या करेगा, इसलिए अपने को बाकी के छः दिन देना है कि साइड इफेक्ट जो रहे वो साइड इफेक्ट मिनिमाइज्ड रहे हैं। तो अब अपन आते हैं, ये सबसे मेजर मोस्ट कॉमन ड्रग है, फॉलीट्रेक्स के नाम से आती है। देखिए बहुत सस्ती ड्रग है, बहुत बढ़िया ड्रग है। मरीज को एक हफ्ते में एक पाँच एम जी का गोली शायद आठ या बारह रुपए के बीच में मिलती है, तो एक महीने का उसका पचास रुपये से भी कम का खर्चा है। और psoriasis जैसी बीमारी जो मरीज को परेशान करके रख देती है, अगर आप उसको पचास रुपये से कम महीने वाली गोली में ठीक कर दे रहे हैं तो इससे अच्छी चीज़ अपने लिए क्या हो सकती है। तो अपन ने ये बात कर ली है। अपने को क्या देना है, टेस्ट डोज देना है पाँच एम जी का। मरीज को अगले हफ्ते बुलाना है, अगले हफ्ते बुलाने के बाद उसका सीबीसी और एलएफटी करवाना है। सीबीसी एलएफटी अगर नॉर्मल आया तो ढाई ढाई एम जी करके अपने को डोज बढ़ाते रहना है। अब अपने को एक और चीज़ देखना है कि अपन ने मरीज को दे दिया और मरीज को रिस्पॉन्स आ गया। रिस्पॉन्स आप कैसे मेजर करेंगे? अब आपको याद आना चाहिए psoriasis का वो चट्टा याद कर पा रहे हैं, सबसे पहली स्लाइड में अपन ने जो पढ़ा था, हाँ psoriasis का वही चट्टा जो लाल था, उसमें जो सफ़ेद कलर की स्केलिंग दिख रही थी ऊपर। तो सबसे पहले अपन जब ड्रग देंगे तो सबसे पहले क्या खत्म होगा, सबसे पहले उसका स्केलिंग खत्म होगा, फिर उसके नीचे का लालपन खत्म होगा और फिर उसका चट्ठा छोटा छोटा होने लगेगा। तो रिस्पॉन्स आप ऐसे मेजर कर सकते हैं मरीज का। और जब रिस्पॉन्स पूरी पूर्ण रूप से बराबर आने लग जाए तब आपको गोली टेपर भी तो करना है। आप पाँच एम जी से लेकर मरीज को पंद्रह या बीस एम जी तक ले गए, अब आप उसको वापस भी टेपर तो करना है, बस एम जी पे, बीस एम जी पे थोड़ी रोक पाएंगे इतना। तो आपको टेपर कैसे करना है, जैसे आपने बढ़ाई है, आपने बढ़ाई कैसी थी, बढ़ाई अपन ने ऐसी थी कि पाँच एम जी से चालू करी और ढाई ढाई एम जी अपन ने बढ़ा दी, तो ढाई ढाई एम जी बढ़ाई तो ढाई ढाई एम जी कम कर दो। मान लीजिए आपका मरीज पंद्रह एम जी पर स्टेबल है, पंद्रह एम जी पे उसके लीजन्स पूरे रिजॉल्व हो चुके हैं, अब आप उसको टेपर करना है तो टेपर कैसा करिए, टेपर उसको हर हफ्ते या दो हफ्ते में ढाई ढाई एम जी कम कर दीजिए। जैसे आज आपका मरीज आया पंद्रह एम जी में आया है, पंद्रह एम जी में तो मेथोट्रेक्सेट ले रहा है, स्टेबल है, अब अपने को क्या करना है, स्टेबल है तो ढाई एम जी अपन कर्व करके देख लें, उसको बोलें कि अब गुरुवार के दिन भाई तू कितनी ले, साढ़े बारह एम जी ले, फिर दो हफ्ते बाद अपन ने बुलाया, स्टेबल है, कोई दिक्कत तो नहीं आई, नया चट्ठा नहीं आया, अगले अब उसको बोलो कि दस एम जी ले। ऐसे कर करके अपने को टेपर करना है और धीरे धीरे करके बंद कर देना है। तो अब अपने को ये पता होना चाहिए कि अपन कितना दे सकते हैं। तो जो मिथोट्रेक्सेट का मैक्सिमम क्यूमुलेटिव डोज है वो चार ग्राम तक आप मरीज को दे सकते हैं। अपन तो पंद्रह एम जी पर वीक दे रहे हैं, जो कुल मिला के साठ एम जी पर महीना होगा। तो आप मरीज को कम से कम चार ग्राम तक एक साइकिल में और टोटल क्यूमुलेटिव डोज में दे सकते हैं। तो बहुत सेफ ड्रग है इसलिए, और बहुत सस्ती ड्रग है इसलिए मोस्ट कॉमनली प्रिस्क्राइब्ड भी है। चलिए अपन ने ये तो बोल दिया बहुत सेफ है और बहुत कॉमनली प्रिस्क्राइब्ड है, तो कोई सी भी गोली होगी इसका साइड इफेक्ट तो होगा। तो साइड इफेक्ट, सबसे कॉमन साइड इफेक्ट, आप कोई सी भी गोली लेते हैं तो क्या सोचते हैं? बिल्कुल आप सही सोचते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल। तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में क्या होगा, या तो नोजिया हो जाएगा या वॉमिटिंग हो जाएगा। आपने जैसे ही मरीज को गोली दी, जिस भी दिन आप हफ्ते में प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, मरीज बोलता है कि उसके अगले दिन या उसी दिन मेरे को थोड़ा सा उल्टी जैसा लग रहा है। तो अब आपको समझ में आना है कि हाँ भाई इसको गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इरिटेशन तो हो गया है। एक आपको एडवर्स इफेक्ट ये याद रखना है। दूसरा एडवर्स इफेक्ट आपको पता होना चाहिए, हेमेटोलॉजिकल होता है। आपका सार क्या है मरीज को वापस अगले हफ्ते बुलाने का? आपने पाँच एम जी का डोज दिया, पाँच एम जी क्यों दिया था? क्योंकि टेस्ट डोज था। और अगले हफ्ते उसको बुला के आप C B C L F T क्यों चेक कर रहे थे कि कहीं उसके सी बी सी में पेनसाइटोपिनिया तो नहीं हुआ। पेनसाइटोपिनिया का मतलब क्या होता है? नॉर्मल जो हीमोग्लोबिन है, नॉर्मल हीमोग्लोबिन, डब्ल्यू बी सी और अपना प्लेटलेट, ये जो नॉर्मल गोली चालू करने के पहले कैसे थे और गोली चालू करने के एक हफ्ते बाद इसमें कोई समस्या तो नहीं आई, ये कंपेयर करने के लिए, क्योंकि हेमेटोलॉजिकल भी इसका एक एडवर्स इफेक्ट है। उसके बाद अपने को एक और चीज़ पता होना चाहिए, अपन ने इसका बोला कि इसका मेटाबॉलिज्म कहाँ है, लिवर में है इसका मेटाबॉलिज्म, और लिवर में है और लिवर में भी इसका साइड इफेक्ट हो सकता है। तो लिवर का साइड इफेक्ट है। उसके अलावा एक और साइड इफेक्ट जो आपको पता रखना है वो है रिप्रोडक्टिव। रिप्रोडक्टिव में क्यों? क्योंकि अपन बात कर चुके हैं कि मिथोट्रेक्सेट डीएनए और आरएनए बनाने के लिए रोकता है, तो अपन पहले ही समझ चुके हैं कि कोई भी मरीज आपके पास आ रहा है, वो फैमिली प्लानिंग कर रहा है, उससे आपको पता रखना है कि जब भी वो ट्राई करे तो तीन महीने गोली बंद करे, उसके बाद वो फैमिली प्लान कर सकता है। तो ये अपन ने देख लिया एडवर्स इफेक्ट, वही गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल होंगे, हेमेटोलॉजिकल होंगे, लिवर और रीनल पे और रिप्रोडक्टिव। अब अपन आते हैं कि अपने को इसकी मॉनिटरिंग कैसे करना है। मॉनिटरिंग करने का मतलब क्या होता है कि आपने मरीज को दे दी गोली, गोली दे, गोली चालू करने से पहले आपने मरीज का सीबीसी और एलएफटी करवा के रखा, सीबीसी एलएफटी नॉर्मल आया, क्योंकि अपने को पता है सीबीसी और एलएफटी पे हेमेटोलॉजिकल और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल अलॉन्ग विद लीवर इसके साइड इफेक्ट हैं। सीबीसी एलएफटी इसका नॉर्मल आ गया मरीज का, आपने गोली चालू कर दी, तो अब आपको चार हफ्ते तक मरीज को हर हफ्ते बुलाना है। जैसे मान लीजिए गुरुवार वो गोली खा रहा है तो आप उसको मंगलवार या बुधवार के दिन अपनी ओपीडी में बुलाएं, उसका सीबीसी करवाएं, उसका सीबीसी और एलएफटी चेक करें हर हफ्ते चार हफ्ते तक कि उसके सीबीसी और एलएफटी में दिक्कत तो नहीं आई। अगर ऐसा नहीं आता है तो उसके बाद फिर आप उसको हर मंथली फॉलोअप के लिए बुला सकते हैं। तो ये मॉनिटरिंग गाइडलाइन आपको पता होनी चाहिए।
एवरी वीक आपको करना है सीबीसी और एलएफटी, और आपको हर साल चेस्ट एक्सरे भी करवाते रहना है मरीज का, क्योंकि क्या होता है कोई सा भी इम्यूनोसप्रेसेंट रहा, कोई सा भी इम्यूनोसप्रेसेंट जो रहता है वो जो एक्टिव इन्फेक्शन रहते हैं शरीर में उसमें तो आपको देना ही नहीं है, पर कोई रीएक्टिवेशन भी करवा सकता है इन्फेक्शन का। और अपने देश में सबसे कॉमन कौन सी ऐसी बीमारी है जो छाती से रिलेटेड है और लगभग लगभग पूरी अपने पूरे इंडिया को कवर कर चुका है इस बीमारी ने, वो है अपनी ट्यूबरकुलोसिस। तो कहीं लंग में फाइब्रोसिस कैल्सिफिकेशन तो नहीं करवा रही है ये ड्रग, और अपने टीबी का रीएक्टिवेशन तो नहीं हुआ है, इसलिए हर साल अपन एक चेस्ट एक्सरे भी इसमें करवाते रहेंगे। अब अपन ने इतनी सारी चीज़ देख ली, अब अपने को ये देखना है कि कौन सा ऐसा साइन है जब अपने को अपनी गोली का डोज या तो कम करना है या तो गोली को पूर्ण रूप से बंद कर देना है। तो इसका सबसे अच्छा इंडिकेटर क्या होगा, आप जो सीबीसी करवा रहे हैं ना हर हफ्ते, वो इंडिकेटर है। जब भी आपका डब्ल्यूबीसी लेस देन 3500 हो जाए और आपका प्लेटलेट 1 लाख से नीचे आ जाए, तब आपको समझ में आ जाना चाहिए, अलॉन्ग विथ आपका लिवर, क्योंकि आप साथ में एलएफटी भी तो करवा रहे हैं, तो जो आपके लिवर के एंजाइम्स हैं वो more than two to three times आपके नॉर्मल से रेंज से ऊपर चले जाएं, तब आपको समझ जाना है कि मिथोट्रेक्सेट ने ये साइड इफेक्ट लाना चालू कर दिए हैं और आपके आपकी ड्रग के या तो डोज को रिड्यूस करना पड़ेगा या तो पूर्णतः बंद करना पड़ेगा। और नहीं करा तो क्या दिक्कत आ सकती है, चलिए समझते हैं। देखिए आप इसमें समझ पा रहे हैं, अप्रिशिएट कर पा रहे हैं कि मरीज को एक चट्ठा लग रहा है पेट में, जो पेट का नीचे नाभि के नीचे वाला हिस्सा है उसमें वही psoriasis का चट्ठा अपन देख पा रहे हैं। और साथ में अब इसमें अपन ने क्या देखा है, ओरल क्रस्टिंग। आप देख पा रहे हैं ओरल क्रस्टिंग, हाँ ये ओरल क्रस्टिंग और चट्ठा, चट्ठा थोड़ा सा उभरा हुआ बड़ा सा लग रहा है आपको। तो ये मरीज हमारे पास ओपीडी में आया था। इसने क्या किया, ये दादा 42 ईयर ओल्ड मैन हैं, इन्होंने क्या किया, हमने इनको ड्रग प्रिस्क्राइब करी, इन्होंने बराबर 5 एम जी की ड्रग ली। उसके बाद हमारे पास ये फॉलो अप पे आए, हमने इनको अब प्रिस्क्राइब कर दी थी। जब हम एक्सकेलेट करते रहे तो 10 एम जी तक डोज तक हम पहुंच चुके थे। अब 10 एम जी के डोज में पहुंचे तो इनको रिस्पॉन्स थोड़ा अच्छा आने लगा। अब रिस्पॉन्स अच्छा आने लगा तो हमने एक हफ्ते में एक बार गोली दी, पर दादा ने अपने मन से क्या सोचा कि डॉक्टर साहब जो हमारे हैं वो हफ्ते में हमको एक बार गोली दे रहे हैं और उससे हम इतने सही हो रहे हैं, क्या अगर मैं इस गोली को हफ्ते में एक बार ना लेने के बजाय रोज ले लूँ तो क्या मैं ज़्यादा जल्दी सही हो सकता हूँ? तो ये दादा ने, जो एक शराबी भी हैं, आपको मैं एक चीज़ बताते चलूँ यहाँ पर, अल्कोहलिक भी थे दादा, पर अल्कोहल अपन ने उनको देने से पहले काउंसिल कर दिया था कि आपको अल्कोहल नहीं लेना है। तो क्योंकि अल्कोहल अपन देख चुके हैं कि अल्कोहल भी लिवर में ही मेटाबोलाइज होती है, तो ये भी आपको पता रखना है। मरीज आपके पास आता है ओपीडी में, आप उसको मेथोट्रेक्सेट प्लान कर रहे हैं तो उसको आपको बिल्कुल इनकरेज करना पड़ेगा अल्कोहल पूर्णतः बंद करें, वरना मेथोट्रेक्सेट के चांसेस टॉक्सिसिटी के बढ़ जाते हैं। तो इस मरीज में क्या हुआ, दादा ने सोचा कि मैं ये जो गोली है ये रोज़ ले लूँ हफ्ते के बजाय, तो फिर दादा के जो psoriasis के चट्ठे थे वो चट्ठे बहुत उभर गए, साथ साथ में उनके मुंह पे क्रस्टिंग आई। अब हम तो देखते ही समझ गए भैया कि किसमें क्या है, क्या है, मेथोट्रेक्सेट की टॉक्सिसिटी है। तो हमारे पास जैसे ही मरीज आया क्रस्टिंग के साथ, हमने उसकी सीबीसी और एलएफटी प्लान किया। जैसे ही सीबीसी और एलएफटी प्लान किया, हमको पता चला कि इसके प्लेटलेट और डब्ल्यूबीसी दोनों अपनी जो रेंज है जो उसमें अपने को गोली बंद करनी है उसमें आ गए हैं, जैसे डब्ल्यू बी सी इसके तीन हज़ार से नीचे आ चुके थे और प्लेटलेट नब्बे हज़ार हो चुके थे, जो कि एक लाख से कम है। तो इस मरीज को क्या हुआ है? इस मरीज को हुई है मिथोट्रेक्सेट की टॉक्सिसिटी। तो मिथोट्रेक्सेट की टॉक्सिसिटी क्या हुई? या तो वो ओवरडोज ले ले या तो प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर ले। प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर अपन पढ़ चुके हैं। प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर का मतलब क्या होता है? मरीज अल्कोहलिक है, साथ में मरीज ने अल्कोहल भी ले लिया, मिथोट्रेक्सेट भी ले लिया। जो मिथोट्रेक्सेट जिस एंजाइम और उससे मेटाबोलाइज होती है लिवर में, अल्कोहल ने लिवर को ही थोड़ा सा कम अपने एक्शन करने से रोक दिया है, तो अब मिथोट्रेक्सेट जैसे मेटाबोलाइज हो सकती थी लीवर में वैसे मेटाबोलाइज होगी नहीं, तो उसका कंसंट्रेशन शरीर में बढ़ जाएगा। शरीर में कंसंट्रेशन बढ़ गया तो उसको टॉक्सिसिटी हो जाएगी। तो अपने को पता रखना है कि मिथोट्रेक्सेट वाले मरीज अगर शराबी है तो उसको अपने को इनकरेज करना है कि वो अल्कोहल ना ले। और साथ में एक और चीज़ आपको पता रखना है, वही एनसेड जो psoriasis भी बढ़ाती है, वही एनसेड मिथोट्रेक्सेट के साथ भी इंटरेक्ट करती है। तो एनसेड तो बिग नो है psoriasis में देना, और अगर देना है तो कौन सी देना है, चलिए बताइए, पहले बात कर चुके हैं अपन, लिख कर बताइए कमेंट में कौन सी देना है। हाँ, आइबुप्रोफेन देना है, बढ़िया। अगर आपको देना है तो आइबुप्रोफेन देना है। अब इंटरेक्शन अपन देख चुके हैं कि एनसेड से हैं और एल्कोहल से हैं। तो जो मरीज अपने पास आया था, आपने उसमें क्या देखा? आपने उसमें ये देखा कि उसका psoriasis का जो चट्ठा था वो चट्ठा उभर चुका है, चट्ठा उभर सकता है, साथ साथ में उसमें पस वाले दाने भी आ सकते हैं। तो psoriasis के चट्ठे का उभरना और उसमें पस वाले दाने आना, साथ साथ में उसकी ओरल इरोजन होना, मतलब मुंह में छाले आ जाना, मुंह में क्रस्टिंग हो जाना। क्रस्टिंग का मतलब होता है काली पपड़ी जम जाना, तो पपड़ी का जम जाना जहां पे psoriasis का जो अपने चट्ठे हैं वो उभर जाना, गोली लेने के बाद अपना सीधा इंडिकेट करता है ये कि मिथोट्रेक्सेट की टॉक्सिसिटी हो गई है मरीज को। तो अल्सर सोरियाटिक प्लाक का बढ़ जाना और साथ में क्रस्टिंग और इरोजन होना, ये इसके क्लिनिकल फीचर हैं। अब अपने को देखना है कि आपके पास मरीज तो आ गया मिथोट्रेक्सेट टॉक्सिसिटी का, तो अब अपने को इसको क्या करना है। मिथोट्रेक्सेट टॉक्सिसिटी का मरीज आ गया है तो बेटर है आप इसको किसी डर्मेटोलॉजिस्ट को ट्रांसफ़र करवाए दें तुरंत, क्योंकि इससे क्या होगा कि इसको मरीज़ को एडमिट करने की भी आवश्यकता है। जो डर्मेटोलॉजिस्ट है वो थोड़ा अच्छे से इसको ट्रीट कर पाएगा, समझेगा, उसको बॉडी सरफेस एरिया भी देखना पड़ेगा, तो मरीज़ भी आपके कॉन्फिडेंस में रहेगा कि हाँ डॉक्टर साहब ने डर्मेटोलॉजिस्ट के पास भेज दिया है, तो अगली बार कोई दिक्कत आपके पास आएगी तो मरीज़ आपके पास ही आएगा, तो आप उसको समझा सकते हैं, आपके लूप में ले सकते हैं। तो अपने को जो ड्रग अगर मिथोट्रेक्सेट टॉक्सिसिटी में देना है वो होती है फॉलिनिक एसिड। फॉलिनिक एसिड अपन पढ़ चुके हैं, जो सीधे एक्ट करती है, डीएनए आरएनए सिंथेसिस बनाएगी, अपने जो हेमेटोलॉजिकल साइड इफेक्ट हो रहे थे सबको रोक देगी। तो 10 mg per metre square body surface area के अनुसार अपने को इसको दिन में चार बार देना है। चार बार देना मतलब क्या, चौबीस घंटे को चार बार से भाग दे दो, छः हफ्ते, छः घंटे, छः घंटे में अपने को ten M G per metre square के हिसाब से अपने को ये फॉलिनिक एसिड देना है। साथ साथ में अपन ने देखा है ओरल में क्रस्टिंग हो गई है। ओरल की क्रस्टिंग को आप कैसे हटाएंगे, देखिए क्या होता है। नॉर्मल सलाइन देखा है आप लोगों ने, नॉर्मल सलाइन की एक बॉटल होती है, उसको गॉज लीजिए। गॉज का क्या मतलब होता है, गॉज नहीं उपलब्ध है भले अपने पास, रुई लीजिए, रुई के ऊपर पट्टी बांध दीजिए, उसमें बहुत सारा अच्छा एनएस डाल दीजिए और दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए मरीज से उसको यहाँ लगवाइए। साथ में बराबर ओरल हाइजीन मेंटेन करिए, बीटाडिन के गार्गल करवाइए मरीज से।
और अपन ने एक और चीज़ देखी, अब सबसे पहली स्लाइड पे अपने को पहुंचना है जहां से अपन ने मिथोट्रेक्सेट चालू किया था कि मिथोट्रेक्सेट निकलता कहाँ से है। मिथोट्रेक्सेट निकलता है किडनी से, तो मिथोट्रेक्सेट किडनी से निकला है मतलब वहाँ अक्यूमुलेट हो सकता है, और मिथोट्रेक्सेट एसिडिक ड्रग है तो अपने को अल्कलाइजेशन ऑफ यूरिन करना पड़ेगा जिससे मिथोट्रेक्सेट जो है वो टॉक्सिसिटी ना करवाए, तो सोडिया, सोडा बाइकार्बोनेट अपने को मरीज को देना पड़ेगा। तो ये हो गया इसका पूरा मैनेजमेंट, और ये अपन पढ़ चुके हैं लगभग लगभग बहुत कुछ psoriasis के बारे में और मेथोट्रेक्सेट के बारे में। तो चलिए बताइए आपको कैसा लगा सब कुछ जान के। Signing off doctor Akash Jaiswal. और कमेंट में ये भी बताइएगा कैसा लगा, और ये भी कि आप अगला कौन सा लेक्चर पढ़ना और समझना चाहेंगे डर्मेटोलॉजी को आसान भाषा में।